दिलवालों की दिल्ली में सुरक्षित नहीं है लड़कियां। लगातार दिल्ली में बढ़ता जा रहा है लड़कियों के साथ हो रहे अपराध का ग्राफ। अपराध को रोकने में नाकाम हो रही दिल्ली पुलिस। मंगलवार को दिल्ली के अलीपुर में एक लड़की का शव मिलने से एक बार फिर दिल्ली में लड़कियों की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो गए हैं। इस मामले में जांच कर रही पुलिस ने शव की शिनाख्त 11वीं की छात्रा निक्की के रूप में कर ली है। इन तस्वीरों में आप जिस आदमी को देख रहे हैं वो निक्की अग्रवाल के बेबस पिता हैं। निक्की बुराड़ी थाना इलाके की बाबा कॉलोनी की रहने वाली है। रोजाना की तरह निक्की सोमवार भी कॉलेज गई थी, लेकिन शाम को वापस घर नहीं लौटी। पिता ने लड़की की गुमशुदा होने की शिकायत थाने में दर्ज कराई थी कि पुलिस को अज्ञात शव मिलने की जानकारी मिली। शव की शिनाख्त जब निक्की के परिजनों से करवाई गई तो पता चला कि निक्की की हत्या हो गई है। हालांकि निक्की के परिजन हत्या का आरोप निक्की के ही प्रेमी पर लगा रहे हैं, जो निक्की का पड़ोसी था। बताया जा रहा है कि निक्की के प्रेमी ने शक के चलते अपने दोस्त के साथ मिलकर निक्की का गला दबाकर उसकी निर्मम हत्या कर दी। वहीं लड़की के पिता का आरोप है कि पड़ोसी लड़के ने ही रेप कर निक्की को मार दिया है।
उसको मैं गया अलीपुर, अलीपुर से गया, फिर उधर से ले गए और बाबू जगजीवन राम में है, वहाँ पर गए, वहाँ पर देखे, वहाँ पर देखने के बाद उसको सब अपने डेड बॉडी को जो देखे ना खोल के अपने से, तो पूरा इसमें सब में चोट लगा हुआ है, एकदम एक सब काला पड़ा हुआ है, एकदम मारा है सो इस सब में सब। जी हाँ, जब वो इज्जत नहीं देने के लिए सोचा तब इसको मारा, फिर मारने के बाद जब बेहोश हो गए तब इसकी इज्जत ले लिया गया।
7 बजे घर आ जाती थी, 7:30 में नहीं आए तो मैं फ़ोन कर रही थी, स्विच ऑफ बता रहा था मोबाइल। ट्यूशन वाले ने बताया कि 6 बजे तो यहाँ से छुट्टी हो गया है। वो मैंने समझी कि ये 8 बजे बंद हो जाता है। 2 दिन तो गई थी, 7 बजे आ जाती थी, पहले ही 7 बजे से बताती थी, लेकिन कुछ नहीं बताई थी मुझे। वो भी सर खेत में फेंका हुआ था, तो पुलिस वाले ने बताया कि यहाँ खेत में एक लड़की पड़ी हुई है। उसी लड़के सबने समझ के लेके उधर खेत में फेंक दिया था जंगल की तरफ।
दिल्ली से अवधेश कुमार की रिपोर्ट।